हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग कैलेंडर कर रहे थे और कैलेंडर में मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि ये कैलेंडर की लास्ट वीडियो है, लेकिन बच्चे कुछ कॉन्सेप्ट आपके पिछली वीडियो में कुछ कॉन्सेप्ट हैं जो बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है और कॉमन कॉन्सेप्ट है, कॉमन सेंस के ऊपर बेस्ड हैं, वो रह गए थे। उसको इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे और जब वो कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएंगे फिर एक नया चैप्टर हम उसमें शुरू करेंगे। ठीक है, तो चलो अब जो आपके कैलेंडर के लास्ट कुछ कॉन्सेप्ट हैं वो देख लेते हैं। बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है। मैं एक बार कैलेंडर बना रहा हूँ यहाँ पे, वो देखना। चलिए, ये कैलेंडर का एक मंथ मैंने बनाया है। कोई भी मंथ हो हमें उससे कोई मतलब नहीं है। बस इस मंथ में क्या है, जो आपका 1 तारीख को है वो क्या है, ट्यूसडे है। तो अब एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको एग्जाम में लिख के दिया जाएगा कि अगर किसी भी महीने की 1 तारीख को, किसी महीने की 1 तारीख को मंगलवार है, किसी महीने की 1 तारीख को अगर मंगलवार है तो कौन सा दिन 5 बार आएगा। कोई इस टाइप का क्वेश्चन आपको दिया जाता है। अब सबसे पहले तो एक चीज इसमें समझो कि आपका जो महीना है, जैसे कि कोई भी मंथ मान लो, अब आपको पता है महीना अगर फरवरी का लीप, फरवरी है लीप का नॉर्मल का तो उसमें 28 दिन होंगे। ठीक है, तो इसमें टोटल अगर मैं हफ्ते पूछूं कितने हफ्ते बनेंगे, आप कहेंगे जी 7 से डिवाइड कर दो तो 4 हफ्ते इसमें टोटल बनेंगे। ठीक है, कितने हफ्ते बनेंगे, 4 हफ्ते बनेंगे। चलो 4 हफ्ते बन गए। 4 हफ्ते बनने का मतलब क्या, जो हर एक दिन है, हर एक दिन है, चाहे वो सोमवार है वो कितनी बार आएगा, 4 बार आएगा। अगर मंगलवार है वो कितनी बार आएगा, 4 बार। किसमें, अगर महीना कितने का है, 28 दिन का है फरवरी। अगर 29 का फरवरी हो, 29 दिन का फरवरी हो यानी कि लीप हो, तब क्या होगा, अब इसमें 4 हफ्ते तो होंगे प्लस एक दिन होगा। ठीक है, एक दिन एक्स्ट्रा होगा, तभी तो 29 बनेंगे, 28 प्लस 1 29। तो यानी कि 4 हफ्ते में हर एक दिन एक एक बार तो आएगा, यानी कि कोई भी दिन है वो 4 बार तो पक्का आएगा ही आएगा। लेकिन ये जो एक दिन बचा, ये जो एक दिन बचा ये आपका एक्स्ट्रा होगा। ये क्या होगा, एक्स्ट्रा। अब यही चीज देखो, मान लीजिए आपका जो कैलेंडर था वो 1 तारीख से शुरू हुआ। कब से शुरू हुआ, 1 तारीख से। और 1 तारीख को क्या मान लिया मैंने कि मंगलवार है। तो जरा देखना जो आपकी 29 तारीख है, आपकी 29 तारीख है वो कब आई, कब आई? 29, वो मंगलवार को ही आई, यानी कि मंगलवार को आई। तो एक बात जरा यहां से ध्यान से देखो, जो आपका सोमवार है ये एक बार, दो बार, तीन बार और ये चार बार। जो सोमवार है वो कितनी बार आया? चार बार आया। पहले 7 तारीख को आया, फिर 14 तारीख को आया, फिर 21 को आया और फिर आया 28 को। चलो वेडनेसडे के साथ देखो, 2, 9, 16 और 23, यानी कि 7-7 का गैप है। कितनी बार आया? चार बार। वेडनेसडे भी चार बार आया, थर्सडे वो भी चार बार आया, फ्राइडे भी चार बार आया, सैटरडे भी और संडे भी चार बार आया। लेकिन जो ट्यूसडे है आपका वो कितनी बार आया? वो आया 5 बार। तो कहने का मतलब क्या है, अगर कोई आपका महीना फरवरी का लीप हो तो उसमें आपके कितने दिन बनते हैं? कोई एक दिन आपका क्या बनेगा? 5 बार आएगा। कोई एक दिन 5 बार आएगा, और वो दिन 5 बार जो आएगा वो कौन सा आएगा? जो 1 तारीख को था। ठीक है, जो कौन सी डेट को था? 1 तारीख को था, वही दिन आपका क्या होगा? रिपीट होगा। ठीक है, चलिए अब अगर आपका कोई भी महीना 30 दिन का हो, जैसे अप्रैल है, ठीक है, तो उसमें क्या होगा? आपके 2 दिन 5 बार आएंगे, 29 और 30, यानी कि एक तो मंगलवार तो हो ही गया, फिर एक अगला महीना जो है वो कितनी बार आएगा? वो आएगा 5 बार, वो भी आपका कितनी बार आएगा? 5 बार आएगा। तो कहने का मतलब अब इसमें क्या हुआ, 4 हफ्ते और 2 दिन बने, 4 हफ्ते और 2 दिन बने। तो इसमें आपकी जो आपकी 1 तारीख है और 2 तारीख है वही आपके 5 बार आएंगे। जो 1 तारीख है और 2 तारीख है वो आपके 5 बार आएंगे। और अगर 31 का हो तो कितने, तो आपके 3 दिन, 3 दिन जो होंगे वो 5 बार आएंगे। तो अगर ये चीज आपको समझ में आई तो अब एग्जाम में क्वेश्चन सुनो। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे दिया जाता है? एग्जाम में आपको सिंपल से कहा जाएगा, अगर 1 तारीख को शुक्रवार है, ठीक है, आपका बोल देगा कि सितंबर का महीना है और 1 तारीख को शुक्रवार है, तो बताओ कौन कौन से दिन, इनमें से ऑप्शन देगा, इनमें से कौन कौन से दिन आपके 5 बार आएंगे। तो सिंपल सी बात है, क्या कहा, महीना कहा सितंबर का, सितंबर होता है भाई 30, सितंबर होता है 30, इसका मतलब 2 दिन आपके कैसे होंगे, 5 बार आएंगे। 30 में कितनी बार आएंगे, 2 दिन आएंगे। और 1 तारीख को क्या बताया था, फ्राइडे, तो एक दिन तो फ्राइडे ही होगा और दूसरा दिन कौन सा होगा, सैटरडे होगा। यानी कि ये जो 2 दिन हैं ये आपके कितनी बार आएंगे, 5 बार इसमें आएंगे। ठीक है, चलो अब इसी के बेस पे एक क्वेश्चन और देखते हैं। ठीक है, थोड़ा सा वो अच्छी सी स्टेटमेंट बना के भी इस टाइप के क्वेश्चन को वो दे सकता है। मैं स्टेटमेंट बोर्ड पे लिख रहा हूं, ठीक है, फिर देखना।
मान लो वो आपको एक तारीख ना बताए, मान लो वो आपको एक तारीख ना बताए, वो आपको कहे कि महीना वही सितंबर मान लेते हैं और बोल दे कि सितंबर की 8 तारीख को, सितंबर की 8 तारीख को ट्यूसडे था, ठीक है। तो अब बताओ पांचवा दिन कौन सा होगा, यानी कि 5 बार जो आएगा, जो दिन 5 टाइम्स आएगा वो कौन से हैं। तो क्या करोगे, क्या करोगे? तो सबसे पहली चीज तो कुछ नहीं करना आपको। देखो अब इतना तो क्लियर हो ही गया, जो आपकी 29 तारीख है और 30 तारीख है ये आपकी 5 बार आ रही है, ये क्या होगी 5 बार। तो ज़्यादा कोई टेंशन वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं, कुछ माइनस प्लस करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ यहीं से हिसाब लगा लो। अब ट्यूसडे है, ट्यूसडे 7 दिन के बाद दोबारा कब आएगा? 7 दिन के बाद आएगा ट्यूसडे दोबारा से, तो 8 में आप 7 जोड़ोगे क्या बनेगा 15, यानी कि 15 को फिर से ट्यूसडे आ जाएगा। अब फिर से 7 जोड़ोगे तो 22 को फिर से ट्यूसडे आएगा, और फिर से 7 जोड़ोगे तो 29 को फिर से क्या आ गया, ट्यूसडे आ गया। अब अगर 29 को ट्यूसडे आ गया तो 30 को क्या आ जाएगा, वेडनेसडे। 30 को क्या आ जाएगा, वेडनेसडे आ जाएगा। मान लो थोड़ा सा और बढ़ते हैं, वो बोल दे कि 9 तारीख आपकी जुलाई की 9 तारीख, और 9 तारीख को अगर आपका मंडे है तो 5 बार कौन से दिन आएंगे, 5 बार कौन से दिन आएंगे? तो सिंपल सी बात है, वही साथ साथ ऐड करते जाओ। और आपको पता है जुलाई है, जुलाई होता है 31 का, तो 29, 30 और 31 ये जो तारीख है ये आपकी 5 बार आएंगी। ये कितनी बार आएंगी, 5 बार आएंगी। तब वही अब इसमें जोड़ते चलो 7 7, 9 में 16, 16 में आप फिर से 7 जोड़ोगे फिर ये बनेगा 23, 23 में 7 जोड़ोगे ये बनेगा 30। तो ये क्या आया, मंडे आ गया, मंडे 30 को आ गया मंडे। अगर 30 को मंडे है तो 21, 31 को क्या होगा ट्यूसडे, और 29 को क्या होगा संडे। तो ये जो दिन है ये आपके कितनी बार आएंगे, 3 बार आएंगे। ठीक है, चलो अब मैं थोड़े से एक स्टेटमेंट के साथ इस क्वेश्चन को करवाता हूं। ठीक है, बहुत ही आसान है, कोई भी इसमें कुछ नहीं है, इसमें बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन थोड़ा सा अलग टाइप से दिया। If third Friday of a month is on 16th, then on what date will be the last Tuesday. ठीक है, इस टाइप का कोई क्वेश्चन आपको अगर दे दे तो। अब इसमें क्या है, आपको कहा कोई भी महीना है, हमें कोई मतलब नहीं है महीना कौन सा दिया इन्होंने। इन्होंने कहा कोई एक महीना है, उस महीने के थर्ड फ्राइडे, जो तीसरा फ्राइडे, तीसरा शुक्रवार है, वो कब आया? 16 तारीख को आया। तीसरा शुक्रवार कब आया? 16 तारीख को। तो सिंपल सी बात है, इसने कहा 16 तारीख को क्या है? फ्राइडे है। 16 तारीख को फ्राइडे है। और आपसे क्या पूछ लिया? आपसे पूछ लिया ट्यूसडे बताओ कब होगा, लास्ट ट्यूसडे कब होगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं ट्यूसडे निकाल लेता हूं कि ट्यूसडे कब है। ठीक है, पहले ट्यूसडे का पता करते हैं। अब आप कहोगे जी 17th, 18th और 19th। Friday, Saturday, Friday 16 को हो गया, 17 को क्या होगा सैटरडे, 18 को क्या होगा संडे, 19 को क्या होगा मंडे, और 20 को होगा ट्यूसडे, 20 को होगा ट्यूसडे। ठीक है, ये लो मेरे को एक ट्यूसडे तो पता चल गया। लास्ट कब होगा? देखो लास्ट होगा या तो 28 तारीख को, या होगा 29 तारीख को, या होगा 30 को, या फिर होगा 31 को। लास्ट दिन तो तभी होगा ना। तो अब अगर मैं 20 में 7 जोड़ दूं तो बनेगा 27, और 27 को भी क्या होगा भाई? ट्यूसडे होगा। अब अगर मैं इसमें 27 जोड़ दूं तो बनेगा भी 34, और 34 तारीख आपके पास नहीं होती। तो इसका मतलब ये जो 27 है यही आपका क्या हो जाएगा? लास्ट ट्यूसडे हो जाएगा। तो ये लास्ट ट्यूसडे कब आया भाई? 27 को आया। लास्ट ट्यूसडे कब आया? 27 को आया। अब ये तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, लेकिन अगर वो यहां पे थोड़ा सा और ऐड करके दे दे कि ये बताओ ये जो लास्ट ट्यूसडे आया ये फोर्थ ट्यूसडे है या फिफ्थ ट्यूसडे है? आप कहोगे जी फिफ्थ ट्यूसडे तो ये तब बनता जब ये आता 29, 30 और 31 तारीख को, लेकिन ये तो 27 तारीख को आया। इसका मतलब क्या है, ये लास्ट ट्यूसडे है लेकिन कैसा है? फोर्थ भी है। ठीक है, लास्ट ट्यूसडे लेकिन फोर्थ ट्यूसडे ये है। चलो अब मैं इसी के अंदर थोड़ी सी चेंज करता हूं, इसमें थोड़ा सा चेंज करता हूं। मान लो यहां पे 17th कर दे और इसको कर दे वो सैटरडे। अब बताओ लास्ट ट्यूसडे अब बताना है। ठीक है, तो तरीका अभी भी वही रहेगा, चेंज कुछ नहीं करना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो इन्होंने कहा 17 को क्या है? सैटरडे है, 17 को सैटरडे है। तो मेरे को बताना है लास्ट ट्यूसडे का, तो मैं ट्यूसडे निकाल लेता हूँ, 18th, 19th। 18 को क्या होगा? संडे होगा। 19 को क्या होगा? मंडे होगा। और 20 को क्या होगा भाई? आपका ट्यूसडे होगा। 20 को क्या होगा? ट्यूसडे होगा। अब 20 को अगर ट्यूसडे है तो फिर से 27 को क्या आ जाएगा? ट्यूसडे आ जाएगा, ठीक है। और यही आपका लास्ट हो जाएगा, यही आपका लास्ट हो जाएगा। तो कोई डरने की बात नहीं है, जैसे आपको क्वेश्चन दे वैसे आपको कर देना है। थोड़ा सा और चेंज करते हैं, मान लीजिए ये कह दे सेकंड सैटरडे आपका कब है? सेकंड सैटरडे आपको बोल दे 9 तारीख को है, ठीक है। इसने एक बोल दिया कि सेकंड सैटरडे किसी भी महीने की 9 तारीख को है। तो अब हमें कोई मतलब नहीं है सेकंड से, हमें सिर्फ 9 तारीख देखनी है। आपने देखा 9th तारीख को क्या दिया? सैटरडे दिया। फिर उसके बाद ट्यूसडे का अगर बताना है तो ट्यूसडे निकाल लेंगे, Monday, Sunday, Tuesday, Saturday, sorry Saturday, Sunday, Monday और ट्यूसडे। ये 9 को, ये 10 को, ये 11 को और ये कब आया? 12 को आया। अब 12 के बाद 7 7 जोड़ते चलना है। 12 के बाद 7 जोड़ेंगे 19 को भी ट्यूसडे आएगा। फिर उसके बाद दोबारा 7 जोड़ेंगे तो 26 को भी क्या आएगा? ट्यूसडे आएगा। अब उसके बाद अगर आप 7 जोड़ोगे तो बात जाएगी 33 पे, तो 33 तो आपके कैलेंडर में होता नहीं है, इसीलिए जो लास्ट ट्यूसडे है वो कब हो जाएगा? 26 को हो जाएगा। लास्ट ट्यूसडे कब हो जाएगा? 26 को। अब अगर ये पूछ ले कि लास्ट ट्यूसडे है, ये फोर्थ ट्यूसडे है या फिफ्थ ट्यूसडे है, तो क्या आंसर आ जाएगा इसका? आप कहोगे जी ये तो फोर्थ है। अगर ये फिफ्थ होता तो ये 29, 30 और 31 तारीख को होना चाहिए था, ठीक है। होप ये चीज आपको क्लियर हुई। चलो अब एक और टाइप का क्वेश्चन इसमें आपसे पूछा जाता है, वो और देख लेते हैं। बहुत ही आसान टॉपिक है आपका कैलेंडर, और इसमें से आपका कोई भी मार्क्स इसमें कटना नहीं चाहिए, ठीक है। एक मिसलेनियस सा क्वेश्चन है, मिसलेनियस मैं उसको बोर्ड पे लिख देता हूं। इसमें कोई ट्रिक नहीं है, ये जो क्वेश्चन मैं अभी लिख रहा हूं इसमें आपकी कोई भी ट्रिक नहीं लगती है। Rekha remembers that Rahul's birthday, जो राहुल का बर्थडे है, रेखा को याद है कि राहुल का जो बर्थडे है वो 10 अक्टूबर, 10 अक्टूबर के बाद है। कब है? 10 अक्टूबर के बाद है एंड बिफोर 18 अक्टूबर, और 18 अक्टूबर से पहले है। ठीक है, चलो ये तो हो गया। अब रोहित है, एक रोहित है, लेकिन रोहित को याद है कि जो राहुल का जन्मदिन है, राहुल का जन्मदिन है ये 27 सितंबर के बाद है और 12 अक्टूबर से पहले है, 12 अक्टूबर से पहले है। तो आपको बताना है राहुल का बर्थडे कब है। ठीक है, ठीक है, when was Rahul's birthday. ठीक है, राहुल का बर्थडे कब है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ स्टेटमेंट में जो कहा है वो कर देना, क्योंकि इसमें कोई ट्रिक तो वगैरह तो है नहीं है, एक नॉर्मल सी पजल आपको दी हुई है। क्या कहा, रेखा को याद है कि राहुल का जो जन्मदिन है वो 10 अक्टूबर के बाद है और 18 अक्टूबर से पहले है। उसके बाद रोहित को याद है कि राहुल का जो बर्थडे है वो 27 सितंबर के बाद है और 12 अक्टूबर से पहले है। तो कुछ नहीं करना, इसको मैं इसी तरीके से लिख देता हूं एक बार। रेखा को क्या याद था भाई? आप कहोगे जी 10 अक्टूबर और किसके बीच में? 18 अक्टूबर के बीच में। ठीक है, यहां कहीं भी उसका जन्मदिन है, 10 से 18 के बीच में जन्मदिन है किसका? राहुल का। ये याद था किसको? रेखा को। रोहित को याद है क्या कि जो उसका जन्मदिन है वो 27 सितंबर के बाद, अक्टूबर से पहले आएगा 27, तो मैं 27 को यहां पे लिख देता हूं। ठीक है, और पहले किसके? आप कहोगे जी 12 से पहले है, तो 10 और 18 के बीच में आएगा 12, ये लो 12 अक्टूबर। अब जरा देखना सारे के सारे के बीच में, अब आपको जो बर्थडे डेट बतानी है वो किसके बतानी है? देखना 10 अक्टूबर और 18 अक्टूबर के बीच में, फिर कहा 27 सितंबर और 12 अक्टूबर के बीच में। तो क्या ये 18 अक्टूबर आपके किसी काम का होगा? क्योंकि ओवरऑल जो रिजल्ट आ रहा है वो आपका क्या आ रहा है, 10 और 12 अक्टूबर के बीच में। अगर इन दोनों को हम मर्ज कर दें तो क्या आ रहा है, 10 अक्टूबर और 12 अक्टूबर के बीच में उसका जन्मदिन है। और इसके बीच में कौन सी तारीख आती है? आप कहोगे जी 11 अक्टूबर। ठीक है, इस टाइप के जो क्वेश्चन है इसमें कोई ट्रिक नहीं है, जो आपके सामने स्टेटमेंट लिखी है उस स्टेटमेंट को पढ़ के सॉल्व करना है और आपके सारे टॉपिक, सारे के सारे क्वेश्चन इस टाइप के इससे हो जाएंगे। अब कैलेंडर में मेरी तरफ से कोई भी टाइप इसमें नहीं बची है, अब आप बस इसकी प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस करने का तरीका आपको पिछली वीडियो में भी बताया था। ठीक है, तो अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं।
अभी हमने कैलेंडर टॉपिक को फिनिश किया था। कैलेंडर टॉपिक में जो मिसलेनियस चीज़ें थी वो हमने अभी फिनिश की हैं। अब हम अपने नए टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जो कि करेंगे हम ब्लड रिलेशन। ठीक है, ब्लड रिलेशन कर रहे हैं, हिंदी में भाई रक्त संबंध। ठीक है, रक्त संबंध करेंगे। आपने इसमें क्वेश्चन देखे होंगे जो आपके ब्लड रिलेशन में है, जो आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि उसके बुआ के फूफा की मासी की बेटी उसकी क्या लगी। ठीक है, ये मैंने वैसे ही बोल दिया जो मेरे मन में आया। ठीक है, ये क्वेश्चन हो भी सकता है, ये नहीं भी हो सकता है। ठीक है, तो ब्लड रिलेशन में आपको इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अब इनमें क्या होता है, बच्चे इस टाइप के क्वेश्चन को करने में क्या हो जाता है, कंफ्यूज हो जाते हैं, उनको समझ में ही नहीं आता कौन सा रिलेशन क्या बन रहा है। हम आपको एक ऐसी ट्रिक बताएंगे जिससे आपका कोई भी क्वेश्चन इसका गलत नहीं होगा। लेकिन उसके लिए आपको सबसे पहले क्या समझना होगा, बेसिक को समझना होगा। पहले शुरू का टाइम आपने देखा होगा, जितनी भी वीडियोस हमने की है सबसे पहले हमने क्या किया है, बेसिक समझने में, उसके बेसिक समझने में टाइम लगा है। सिलॉक्स किया था, सिलॉक्स में भी बेसिक समझा था। कैलेंडर किया, कैलेंडर में भी सबसे पहले बेसिक समझा था। उसके बाद जो क्वेश्चन थे वो आपके चुटकियों में हो रहे थे। ठीक है, तो सेम काम हम इसके साथ करेंगे। सबसे पहले समझेंगे बेसिक। बेसिक समझने के लिए आपको दो चीजें समझनी है, दो चीजें समझनी है। एक तो समझनी है जनरेशन गैप, एक तो समझनी है जनरेशन, पीढ़ी के बारे में समझना है, और दूसरा आपको समझना है जेंडर के बारे में। ठीक है, अगर ये दो चीज आपको समझ में आ गई तो आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। जैसे मान लीजिए मैं आपसे ही एक क्वेश्चन पूछूं, जनरेशन को एक बार समझाता हूं। मान लीजिए आप हैं, ठीक है, और आपकी मदर है, ठीक है, आप और आपकी मदर, क्या आप दोनों की जो पीढ़ी है, जो जनरेशन है, जो लाइफ में जो लेवल है आपका, ठीक है, एज के रिस्पेक्ट में, वो आपका सेम लेवल है या फिर अलग लेवल है? आप कहोगे जी आपका और आपकी मदर का जो लेवल है वो कैसा है? आप कहेंगे जी वो अलग है। ठीक है, चलो ये आपने मुझे बता दिया कि दोनों का लेवल अलग है। चलो अब इनमें से जो लेवल ऊपर है वो कौन सा है? आपका लेवल ऊपर है या आपकी मदर का लेवल ऊपर है, माँ का लेवल ऊपर है? आप कहोगे जी माँ की जो जनरेशन है वो हमसे बड़ी जनरेशन है, कहोगे या नहीं कहोगे? तो बिल्कुल ये सही जवाब आपने दिया है। एक तो आप हो गए, ये लीजिए मैं लिख देता हूँ, ठीक है, और आपसे ऊपर जो आपकी जनरेशन है वो कौन सी है? वो आपकी माँ वाली जनरेशन है। ठीक है, चलो अगर ये माँ वाली जनरेशन है तो इसमें आपकी पिता वाली जनरेशन भी तो आएगी। ठीक है, मदर हो गई, फादर हो गई, और ये हो गए आप। ठीक है, तो आपसे बड़ी जनरेशन कौन सी है? आप कहोगे जी मदर और फादर वाली जनरेशन है। चलो अब अगर मदर फादर वाली जनरेशन आपकी हो गई आपसे ऊपर, तो इनके साथ वाली जो जनरेशन है वो कौन कौन सी होंगी अब? ठीक है, इंग्लिश हिंदी दोनों में करेंगे इसको, ये मत समझना कि हिंदी में लिखवा रहे हैं। ठीक है, तो मदर फादर के साथ इनका जो भाई होगा, ये जो पिता है इनका जो भाई होगा वो क्या सेम आपकी जनरेशन का होगा या आपके माता पिता की जनरेशन का होगा? आप कहोगे जी माता पिता की जनरेशन का होगा। तो क्या लिख दूं मैं यहां पे, जो अंकल है, चाचा है, वो क्या है? आपके पिता की जनरेशन का है, यानी कि सेम लेवल पे है ये, एज में क्या है सेम लेवल में, 2-3 साल का गैप कोई मायने नहीं रखता। और एक जनरेशन में कम से कम 15 से 20 साल का गैप उसमें होता है, जो आपकी एक जनरेशन होती है, ठीक है, इतना। चलो अब इस अंकल के साथ चाची भी तो आएगी, उनकी जनरेशन भी क्या होगी, इन्हीं वाली जनरेशन की होगी चाची भी, ठीक है। और इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई, आंट बोलते हैं। चलो ये तो हो गए पिता की तरफ से। अब माँ की तरफ से आ जाओ, माँ की तरफ से आ जाओ, तो मामा आएगा या नहीं आएगा? आएगा। अब आप कहेंगे जी मामा आपने लिखवा दिया, अब इंग्लिश में क्या लिखें? तो एक बात ध्यान से सुनना, जो आपके रिलेशन फादर की तरफ से होते हैं, पिता की तरफ से होते हैं, इंग्लिश में उनको हम पेटर्नल वर्ड से लिखते हैं। किससे लिखते हैं? पेटर्नल, पैतृक, ठीक है। और जो माँ की तरफ से होते हैं उनको हम मेटरनल लिखते हैं। इंग्लिश में ऐसा कोई चक्कर नहीं है, मामा भी अंकल होता है और चाचा भी अंकल होता है, लेकिन इंडिया में हमने अलग अलग रिलेशन बना रखे हैं हिंदी में, मामा और चाचा, तो इसीलिए उनको लिखने में भी हम क्या कर देते हैं, पी और एम जोड़ देते हैं, पेटर्नल या मेटरनल जोड़ देते हैं। तो चाचा को आप सिर्फ अंकल कहें या फिर पेटर्नल अंकल कहें, बात एक ही है। आंट को आप क्या कहेंगे, आप आंट चाची बोल सकते हैं या फिर पेटर्नल आंट। ये आपका क्यों लिखा हमने पेटर्नल आंट, ये चाची हमने इनकी वाइफ को लिखा है, इनकी वाइफ को लिखा है। अभी थोड़ा सा एक चीज यहाँ पे और आएगी, उसको भी हम पेटर्नल आंट बोलते हैं, और वो क्या है, वो है आपकी बुआ। वो क्या है, बुआ। बुआ भी क्या होती है, इंग्लिश में उसको आंटी बोलेंगे, और पिता की तरफ से है तो इसको क्या बोलेंगे, पेटर्नल आंट कहेंगे, ठीक है। इस बात को याद रखना। अब मामा है, मामा किसकी तरफ से है, आप कहोगे जी माँ की तरफ से है, तो ये क्या हो जाएगा, अंकल तो होगा, ये हो जाएगा मैटरनल अंकल। सेम मामी क्या होगा, मैटरनल आंट, और फिर एक और बचा क्या, मौसी, और ये भी क्या होगी, मैटरनल आंट। तो जरा एक बार इनको ध्यान से देखो, एक बार इनको ध्यान से देखो, ये क्या ये सारे के सारे सेम जनरेशन के नहीं है, ठीक है, ये सारे क्या हैं, सेम जनरेशन के हैं। तो कहने का मतलब क्या है, सेम जनरेशन कौन सी बनती है, भाई बहन की सेम जनरेशन बनती है, हस्बैंड वाइफ की सेम जनरेशन बनती है। ये हस्बैंड वाइफ हो गए, ये भाई बहन हो गए, ओ ये भाई हो गए आपस में, ठीक है, ये और ये आपस में क्या हो गए, आपके भाई बहन हो गए, ये आपस में हस्बैंड वाइफ हो गए। तो ये आपकी क्या बन गई, सेम जनरेशन बन गई है, एक जनरेशन बन गई। और ये जितने भी शब्द यहाँ पे लिखे हैं ये सारे के सारे आपकी जनरेशन से बड़े हैं, सारे के सारे क्या हैं, आपकी जनरेशन से बड़े हैं, ठीक है। चलो अब इनसे ऊपर बनाते हैं। अब इनसे बड़ी जनरेशन कौन सी है, इनसे बड़ी जनरेशन अगर आपके रिस्पेक्ट में मैं बात करूं, तुम्हारे रिस्पेक्ट में बात करूं, तो इनसे बड़ी, आपके माता पिता से बड़ी जनरेशन कौन सी है, आप कहेंगे जी वो है दादा और दादी की, या फिर नाना और नानी की, है या नहीं? तो इन सब के लिए जो दादा और नाना हैं उनको हम लिखते हैं ग्रैंडफादर, और जो दादी है उनको हम लिखते हैं ग्रैंडमदर। जो रिश्ता पिता की तरफ से है वो पैटर्नल ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर, जो मदर की तरफ से है वो मैटरनल ग्रैंडमदर और ग्रैंडफादर। ठीक है, ये चीज आपको समझ में आई होगी। तो अब जरा देख के बताओ मुझे, सबसे बड़ी जनरेशन कौन सी है? आप कहोगे जी ग्रैंडफादर वाली जो जनरेशन है वो सबसे बड़ी है। उसके नीचे कौन सी जनरेशन है? जो उनके बेटे हैं उनकी जनरेशन, उनकी बेटी है उनकी जनरेशन, यानी कि माता पिता वाली, फादर मदर वाली जो जनरेशन है वो उनसे नीचे है। और उससे नीचे कौन सी जनरेशन है? आप कहोगे जी हमारे वाली जो जनरेशन है, आपके वाली जो जनरेशन है वो हमारी सबसे नीचे आएगी। तो अगर ये चीज़ समझ में आई, ये चीज़ अगर समझ में आई तो इस चीज़ को याद रखना कि जो जनरेशन बड़ी होगी, ठीक है, इस टाइप में जो आपका ब्लड रिलेशन है, ब्लड रिलेशन में आपको क्या करना पड़ेगा, एक डायग्राम बनाने की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, वो डायग्राम बनाने में आपको एक तो जनरेशन की ज़रूरत पड़ेगी और दूसरी ज़रूरत पड़ेगी किसकी, जेंडर की। तो जनरेशन आपको अभी समझाई, ठीक है, आपको सिर्फ क्या देखना है, जो जनरेशन बड़ी है उसको हम ऊपर बनाएंगे, जो जनरेशन छोटी है उसको हम नीचे बनाएंगे, और जो जनरेशन आपकी सेम है उसको एक ही लाइन में हम बना के चलेंगे। ठीक है, जो जनरेशन छोटी है और जो जनरेशन सेम है उसे एक ही लाइन में हम बना के चलेंगे। अगर ये चीज क्लियर I तो फिर अब बढ़ते हैं दूसरी तरफ जेंडर पे। जेंडर क्या है भाई? जेंडर है लिंग। लिंग यानी कि आपको पता है मेल और फीमेल। ठीक है, अब यहां पे देखो जितने भी रिलेशन हैं वो दो जेंडर के हैं। चाचा मेल हो गया, चाची फीमेल हो गई, माँ फीमेल है, पिता क्या है, मेल है। तो जो दो जेंडर हैं वो आपके मेल फीमेल हो गए। तो डायग्राम बनाने में हम एक जनरल रूल लेके चलते हैं, फिर सारे क्वेश्चन उसी रूल्स पे बेस करेंगे। ठीक है, कि मान लो हम डायग्राम बनाएंगे तो हमें तो ये बताना है कि ये मेल है और ये फीमेल है, पता लग जाना चाहिए। तो हम क्या करते हैं, जितने मेल हैं उसको मैं क्या कहता हूं कि हम स्क्वायर से बनाएंगे। ठीक है, आप कोई मर्जी बुक पढ़ लेना, आप उसमें अलग अलग लिखा मिल सकता है। ठीक है, कई बार प्लस माइनस से शो कर देते, कई बार ट्रायंगल स्क्वायर से शो कर देते, कई बार ऐसे सर्कल बना के या फिर हेक्सागोनल कोई भी शेप बना देते हैं। ठीक है, कई बार बीच में लाइन लगा देते हैं। तो हम जो करेंगे वो क्या करेंगे, मेल को स्क्वायर से शो करेंगे और फीमेल को सर्कल से शो करेंगे। सारे के सारे क्वेश्चन कैसे करेंगे, मेल को स्क्वायर से शो करेंगे और फीमेल को सर्कल से शो करेंगे। जो आपको करना हो वो भी कर सकते हैं। कुछ भी किताबों में आप मेल को प्लस से, फीमेल को माइनस से दिखा रखा होगा, ठीक है, आप कुछ मर्जी करें, वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर शर्त क्या है, आंसर आपका आना चाहिए, ठीक है। चलो, अगर ये चीज समझ में आई तो अब कुछ छोटे छोटे से, बिल्कुल छोटे छोटे से एग्जाम्पल्स लेके डायग्राम बनाते हैं, ठीक है, और फिर एग्जाम के क्वेश्चन को भी हम करेंगे। मान लीजिए मैंने आपको सबसे पहले दिया P is father of Q, P Q का पिता है, ठीक है। एक बार मैं लिख देता हूं, तीन चार क्वेश्चन ऐसे ही छोटे छोटे से लिख देता हूं, उसके बाद इनके डायग्राम बनवाता हूं। चलिए, ये छोटे छोटे से मैंने चार क्वेश्चन लिखे हैं, इनको एक बार करो। चलिए, आप लोगों ने कर लिया होगा। अब चलो अब बनाना शुरू करते हैं, डायग्राम बनाएंगे, ठीक है। डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहले देखो स्टेटमेंट पढ़ो, P is father of Q, P is father, P Q का पिता है। सबसे पहला काम आपको इसमें जनरेशन का पता करना और उसके बाद जेंडर का पता करना। अब मैंने आपसे पूछा इनमें से P और Q में से पिता कौन है, आप कहोगे जी P is father, P Q का पिता है, तो P पिता हुआ, तो P की जो जनरेशन है Q से वो बड़ी होगी, P की जनरेशन क्या होगी, बड़ी होगी, तो P को मैं ऊपर बनाऊंगा और Q को कहां बनाऊंगा, नीचे बनाऊंगा, ठीक है। ये आपको बताया था अभी बेसिक करवाते हुए कि जो जनरेशन बड़ी होगी उसको ऊपर बनाएंगे, जो जनरेशन छोटी होगी उसको नीचे बनाएंगे। तो P अगर फादर है तो P ऊपर बनेगा, Q नीचे बनेगा, ठीक है।
चलो अब देखते हैं जेंडर। अब जरा इसी स्टेटमेंट को, सिर्फ इस स्टेटमेंट को पढ़ो और वो बताओ कि इनमें से जेंडर किसका पता। आप कहोगे जी P is father, P अगर फादर है तो ये क्या होगा, पुरुष होगा, मेल होगा। तो मेल होगा तो मैं इसको किस में बना दूं, स्क्वायर में बना देता हूं, ठीक है। और यहीं पे आपकी स्टेटमेंट खत्म हो गई। क्यू के बारे में मुझे कुछ नहीं बता रखा है इसमें कि क्यू मेल है या फीमेल है। तो इस स्टेटमेंट की, ये जो छोटी सी स्टेटमेंट मैंने लिखी, उसका जो डायग्राम बनेगा वो ऐसे बनेगा, P is father of Q, इस टाइप से उसका डायग्राम बनेगा। P ऊपर आएगा स्क्वायर में और Q नीचे आएगा, ठीक है। अब इसमें देखो, P is mother, P Q की मां है, P मां है, कौन मां है, P। तो P की जो जनरेशन है वो बड़ी जनरेशन है और Q की जो जनरेशन है वो छोटी जनरेशन है। तो P ऊपर आएगा और Q नीचे आएगा। अब जेंडर, एक तो जनरेशन और दूसरी चीज जेंडर। अब हमें जेंडर किसका पता है, क्या Q के बारे में कुछ पता है? आप कहोगे जी Q के बारे में मुझे नहीं पता, लेकिन P के बारे में तो पता है। P is mother, P माँ है, माँ है तो यानी कि फीमेल, तो इसको मैं सर्कल में बना दूंगा। ये मेरा डायग्राम बन गया, P is mother of Q, P is mother of Q। अब इसको देखो, P is brother of Q। सबसे पहले P भाई है Q का, P भाई है Q का। तो अब जरा बताओ, जो भाई हैं, जो बहन है, भाई बहन है, इनकी जो जनरेशन है वो छोटी बड़ी जनरेशन होती है, सेम जनरेशन होती है? आप कहोगे जी इनकी जनरेशन होती है सेम। तो अब इनको मैं ऊपर नीचे नहीं बना सकता, मुझे ये दोनों के दोनों एक ही लाइन में बनाने पड़ेंगे, ठीक है। चलो ये बना दिए मैंने एक ही लाइन में। अब एक लाइन में बना दिए, इसके बाद क्या किया, लाइन में बनाने के बाद अब पता करना है जेंडर। तो इसमें क्या लिखा, P is brother, P भाई है, Q के बारे में कुछ पता नहीं है, तो P अगर भाई है तो ये बना दिया इसके ऊपर स्क्वायर। इस स्टेटमेंट का डायग्राम बनेगा ये। अब आ जाओ यहां पे, P is brother of Q, generation same हो जाएगी, भाई है, P भाई है Q का, जनरेशन सेम हो जाएगी, और P भाई है इसका मतलब कैसा है, पुरुष है, मेल है। अगली स्टेटमेंट पढ़ो, Q is sister, Q क्या है, सिस्टर है, जनरेशन तो सेम Q बना दी थी, अब जेंडर भी पता चल गया Q का, तो उसको मैंने सर्कल में डाल दिया, ठीक है। तो ब्रदर सिस्टर का जो डायग्राम होगा वो इस तरीके से बनेगा, ठीक है, इस तरीके से बनेगा। अगर किसी को कोई डाउट हो या समझ में ना आई हो तो दोबारा देखें, और फिर भी समझ में ना आई हो तो मैसेज कर दें, वीडियो दोबारा से अवेलेबल हो जाएगी, ठीक है। चलिए P is husband of Q, P Q का पिता है, P Q का पिता है, ओ सॉरी पति है, पति है, ठीक है। चलो अब बनाते हैं, P is husband of Q, यानी कि जो रिलेशन है ये कैसा है, हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है। अब हस्बैंड वाइफ का जो रिलेशन है वो कैसा होता है भाई, आप कहोगे जी सेम जनरेशन का रिलेशन है या ऊपर नीचे छोटी बड़ी जनरेशन का, आप कहोगे जी सेम जनरेशन का। तो P और Q जो होंगे वो आपके कहाँ बनेंगे, एक ही लाइन में बनेंगे। अब जेंडर देखते हैं, P is husband of Q, P husband है तो P अगर हस्बैंड है तो मेल होगा, इसीलिए P किस में आ जाएगा भाई, स्क्वायर में आ जाएगा, ठीक है। अब आप कहोगे जी Q के बारे में मुझे कुछ नहीं पता, यहीं पे छोड़ देते हैं, लेकिन नहीं, हस्बैंड अगर ये हस्बैंड है ऑटोमेटिकली Q क्या होगी, उसकी वाइफ होगी, ऑटोमेटिकली क्या होगी, फीमेल होगी। तो यहां पे इस क्वेश्चन को इतना ही नहीं छोड़ना, इसमें Q पे भी सर्कल बनाएंगे क्योंकि ये अंडरस्टूड है। क्या है, अंडरस्टूड है। अब जरा एक चीज यहां पे ध्यान से देखो, इस रिलेशन को और इस रिलेशन को जरा ध्यान से देखो, क्या इन दोनों के डायग्राम सेम नहीं बने हैं? सेम बने इन दोनों के डायग्राम। अब जब आप क्वेश्चन करोगे वहां पे तो काफी सारे रिलेशन बनेंगे, काफी लंबी चौड़ी स्टेटमेंट उसमें होगी, और जब आप काफी सारे क्वेश्चन करोगे वहां पे उसी क्वेश्चन में ब्रदर सिस्टर का रिलेशन भी आएगा, उसी क्वेश्चन में हस्बैंड वाइफ का रिलेशन भी आएगा। तो आप डायग्राम देख के कैसे बताओगे कौन ब्रदर सिस्टर है कौन हस्बैंड वाइफ है? तो हमारे पास कुछ ना कुछ अलग होना चाहिए पता करने के लिए। तो क्या करना है, अब से जो भी आपका हस्बैंड वाइफ का रिलेशन होगा, कपल का रिलेशन होगा, जो भी होगा, उसमें आप एक अलग से मार्क लगा लीजिए, जैसे इनको कनेक्ट कर दो या फिर बीच में प्लस का साइन लगा दो, कुछ मर्जी कर दो उससे, ताकि आपको पता रहे कि ये जो रिलेशन है ये कपल का है और ये जो रिलेशन है ये ब्रदर सिस्टर का है, ठीक है। इतना काम आपको कर देना है, ठीक है, ताकि आपको पता रहे कि ये हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है, ठीक है। चलो अगर ये चीज समझ में आई तो अब देखो एक चीज और, P is uncle of Q, ठीक है, P Q का चाचा है, P Q का चाचा है।
इसको ग्रैंड मदर करो, फिर समझ आएगा अच्छे से। चलिए अब करते हैं इस क्वेश्चन को, जरा देखो। P is grandmother of Q, मैंने कहा P grand mother है Q की। अब फिर से पूछा इनमें से P की जनरेशन बड़ी है या Q की जनरेशन बड़ी है। आप कहोगे जी P is grand mother यानी कि P की जनरेशन बड़ी है, और आपने ऐसे किया P ऊपर बना दिया, Q नीचे बना दिया, P अगर ग्रैंड मदर है इसको सर्कल में डाल दिया और ये आपका डायग्राम हो गया। ठीक है, ऐसे ही किया सभी ने, ठीक है, बना लिया आपने कॉपी में। लेकिन ये डायग्राम जो है, ये डायग्राम है गलत, ये डायग्राम है गलत। क्यों गलत है? अब इस डायग्राम को और इस डायग्राम को एक बार ध्यान से देखो। यहां पे मैंने बनाया P is mother of Q, same diagram, P is grandmother of Q, same diagram. अगर एक ही क्वेश्चन में ये दोनों के दोनों आ जाएं तो फिर पता नहीं चल पाएगा कौन ग्रैंड मदर है कौन मदर है। तो क्या करना है, अगर आपको एक लॉन्ग रिलेशन आपको मिले तो पहले क्या करना है, डायरेक्ट मत बना दो, पहले जिस रिश्ते से वो जुड़े हुए हैं उसको बनाओ। अब अगर मैं दादी को कहूं, दादी की अगर मैं बात करूं, दादी क्या है, पिता की मां है। दादी क्या है, पिता की मां है। तो पहले तो मैंने क्यू बनाया, फिर क्यू का जो पिता बनाया, ठीक है, मुझे दे नहीं रखा इसमें कौन है, लेकिन जो इसकी मां होगी वो दादी बनेगी क्यू के लिए, जो इसकी मां होगी वो क्यू के लिए दादी बनेगी। तो इसकी मां की जनरेशन जो होगी वो ऊपर होगी और ये हो जाएगी सर्कल में, ये हो जाएगी सर्कल में। तो जब कोई लॉन्ग रिलेशन आ जाए तो हमें क्या करना है, जिससे वो रिलेशन कनेक्टेड है पहले उसको बनाओ और उसके बाद उस रिलेशन को बनाओ। जैसे कि ग्रैंड मदर वाला अगर समझ में आया या फिर कोई डाउट अगर हल्का सा रह गया तो वो इससे क्लियर हो जाएगा। अब P is uncle of Q, P is uncle of Q। अब P और Q का जो रिलेशन है वो डायरेक्ट नहीं है। अंकल जो है वो पिता से जुड़ा हुआ है और Q जो है वो भी पिता से जुड़ा हुआ है, ठीक है, Q के पिता से जुड़ा हुआ है। तो इनके रिलेशन को बनाने के लिए हमें पहले बीच में पिता बनाना पड़ेगा। तो ये लो Q, इस Q का जो पिता है, इसका जो भाई है, इस Q का जो पिता है, इस Q का जो पिता है, पिता यानी कि मेल, इस Q का जो पिता है मेल है, वो इसका जो भाई है वो आपका P है। तो भाई तो आपका सेम ही लाइन में बनता है, तो ये बना दिया। अब अंकल है तो ये भी किस में आएगा, इसमें आ जाएगा, और इसको भी यहां पे स्क्वायर करो क्योंकि पिता था, मेल था, ठीक है। तो ये बन गया P is uncle of Q, इसका भाई बना है P, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, रिलेशंस को बनाना है, ठीक है। आशा करता हूं ये चीज समझ में आई होगी। चलो अब बढ़ते हैं, नानी बनाते हैं, ठीक है। मान लीजिए ये रिलेशन आपको दे दे, पी क्यू की नानी है, ये लो ये दे दे, पी क्यू की नानी है, P is maternal grandmother of Q। तो क्या करोगे, अब डायरेक्ट रिलेशन तो है नहीं, किससे रिलेशन बनाना है, पहले लड़के का या लड़की का, बेटे का जो है उसका रिलेशन माँ से बनेगा, और माँ की जो माँ है वो नानी होती है। तो क्यू की माँ हमें नहीं पता कौन है, खाली छोड़ दिया मैंने। अब इसकी जो माँ है वो नानी होगी, तो वो आ जाएगी पी। ये बनेगा रिलेशन किसका, नानी का, ठीक है। मान लीजिए एक और दे दें, पी क्यू की भाभी है, सिस्टर इन लॉ है, ठीक है। अब ये बनाना है तो कैसे बनेगा, भाभी का रिलेशन किससे बनेगा, पहले पहले भाई बनाना पड़ेगा और फिर भाभी बनेगी, ठीक है। तो पी क्यू की भाभी है, भाभी कौन है, आप कहोगे जी पी है, ठीक है। तो पी है, भाभी है, फीमेल होगी, इसके साथ इसका पति बनेगा, ये बन गया। और भाभी किसकी थी, क्यू की थी, तो इस हस्बैंड के जो भाई है या बहन है उसकी भाभी होगी ना ये पी, तो ये रिलेशन आपका बनेगा भाभी का, पी क्यू की भाभी है, ठीक है। यानी कि इसके जो भाई है उसकी वाइफ है ये, ठीक है, इसके भाई की वाइफ। तो अगर ये चीज़ आपको समझ में आई है तो अब आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, अगर आपने ये चीज़ ध्यान से समझ ली होगी तो, ठीक है। तो मैं अब एग्जाम का एक दो छोटे छोटे से क्वेश्चन देता हूँ एग्जाम में जो आए हुए हैं, ठीक है, उनसे और भी ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। ये हमने बेसिक समझा, ब्लड रिलेशन में बेसिक समझा, हर एक रिलेशन को हमने यहाँ पे अच्छे से डिटेल में समझा है। अब उस पे बेस यहाँ पे मैंने दो क्वेश्चन लिखे हैं, इन दो क्वेश्चन के साथ आज की वीडियो को मैं फिनिश कर दूंगा, ठीक है। बाकी कॉन्सेप्ट जो होंगे वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो एक बार वीडियो को पॉज करके इन दोनों क्वेश्चन को एक बार ट्राई करो, इन दोनों क्वेश्चन को एक बार ट्राई करो। चलो आप सबने ट्राई कर लिया होगा पॉज करके, अब मैं इसको करवा देता हूँ। क्या करना है, एक एक ये जो है पजल फॉर्म में है, थोड़ा सा ये जो क्वेश्चन है जो दोनों के दोनों लिखे हैं पजल फॉर्म में है। इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपको छोटे छोटे पार्ट पढ़ के उनको सॉल्व करते चलना है, उनकी डायग्राम बना के चलना है, ठीक है। जैसे मैं फर्स्ट क्वेश्चन उठाता हूं और ये फर्स्ट लाइन पढ़ते हैं, क्वेश्चन की फर्स्ट लाइन पढ़ो, A and B are brothers, A व बी भाई हैं। तो ए और बी के बारे में यहाँ पे बात हुई। ए और बी के बारे में क्या कहा कि ये दोनों भाई हैं, दोनों भाई हैं। तो इनकी जो जनरेशन की अगर मैं बात करूं, इनकी जनरेशन कैसी आएगी? सेम आएगी, क्योंकि दोनों भाई हैं। ठीक है, चलो, और अगर दोनों भाई हैं तो सर्कल में आएंगे या स्क्वायर में आएंगे? आप कहोगे जी मेल हैं तो वो तो किस में आएंगे? स्क्वायर में आएंगे। तो ये लीजिए, ये बना दिए स्क्वायर के अंदर, ए और बी भाई हैं। अब ये बनने के बाद अब बढ़ो सेकंड स्टेटमेंट की तरफ। सी और डी बहनें हैं। सी और डी क्या है? बहनें हैं। इसको मैं थोड़ा सा अलग बना देता हूं, ठीक है, अलग से। इसमें यहां नहीं बना सकते, इसको थोड़ा सा अलग से बनाना पड़ेगा। सी और डी बहनें हैं, एक बहन है या दोनों बहनें हैं? आप कहोगे जी दोनों हैं, बहनें हैं, ठीक है, सिस्टर्स हैं, सिस्टर्स। तो ये लीजिए, ये बना दिया, सी और डी बहनें हैं और एक ही लेवल पे बना दिए, क्योंकि इस जनरेशन की क्या है, सेम जनरेशन है। अब बढ़ो आगे, अगली लाइन पे, A's son is D's brother. A का पुत्र डी का भाई है। ए का पुत्र, ये रहा ए, मैंने यहां पे बनाया था। ए का जो पुत्र है कहां बनेगा? नीचे बनेगा। तो ए का पुत्र यानी कि स्क्वायर में नीचे बना दिया। अब मुझे नहीं पता वो पी है, क्यू है, एक्स है, वाई है, जेड है, क्या है वो मुझे नहीं पता, लेकिन पुत्र है ए का, तो वो मैंने खाली बना दिया, उसमें कोई लिखा नहीं है। ये किसका भाई है? ये जो ए का पुत्र है, भाई किसका है? वो डी का भाई है, डी का भाई है। तो यानी कि अगर ये डी का भाई है तो डी इसके साइड में बनेगा, एक ही लेवल पे बनेगा या नहीं बनेगा। अब जब स्टेटमेंट आपकी खत्म हो जाए, कुछ बचे ना, अब दो डायग्राम आपके पास बने, एक ये डायग्राम और एक ये डायग्राम। अब इन दोनों डायग्राम को आपस में कनेक्ट करना है। कनेक्ट कैसे करना है? जो चीज यहाँ पे एक वर्ड आपके पास कॉमन होगा, क्या होगा? एक वर्ड यहाँ पे कॉमन होगा, उससे कनेक्ट कर दो। जैसे ये डी था, डी मेरे को क्या दिया हुआ था, मैंने डायग्राम बनाया था, डी फीमेल आई थी, तो ये लो डी फीमेल आ गई। यहाँ पे डी की बहन सी आई थी, तो यहाँ पे भी डी की बहन सी को बना दो। ये दोनों के दोनों डायग्राम आपके क्या हो जाएंगे, कनेक्ट हो जाएंगे। यानी करना कुछ नहीं है, आप इसको एक एक पॉइंट को पढ़ते चलो, एक एक लाइन को पढ़ते चलो और उसको बनाते चलो। जब दो डायग्राम आपके पास आ जाएं, बाद में इनको आपस में जोड़ दो, यानी कि इसको उठा के एज it is यहां पे रख दिया हमने।
ठीक है, और ये बन गया। अब देखो पूछा क्या आपसे, आपसे पूछा है how is B related to C, B का सी से क्या संबंध है, बी का सी से क्या संबंध है। तो आपसे पूछा है बी का संबंध बताओ, बी का क्या संबंध है सी से। तो बी का सी से संबंध बताना है। तो आप कहोगे जी सी, डी और ये जो स्क्वायर में है ये तो हो गए आपस में भाई बहन, इनका जो पिता है वो हो गया ए और ए का जो भाई है वो हो गया बी। तो सी और बी में क्या रिलेशन है, ये चाचा बन गया और ये उसकी भतीजी बन गई। तो अगर वो पूछ ले बी का सी से क्या संबंध है, आप आंसर क्या लगाएंगे, अंकल लगाएंगे, चाचा लगाएंगे। अगर वो पूछ ले सी का बी से, तो आप क्या लगाएंगे, भतीजी आंसर लगाएंगे, नीस लगाएंगे आंसर। ठीक है, तो ये दोनों आंसर आपको बता दिए। अब इसमें डिफरेंस है, अगर यहां पे C is related to B पूछे तब आप आंसर C का बताएंगे, अब पूछे B related to C तो अब हमने B के बारे में बताया। ठीक है, इस बात को नोट कर लीजिए। अगर ये चीज क्लियर हुई हो तो अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन को भी ऐसे ही करके देखो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन को भी करके देखो। चलो एक एक लाइन को पढ़ना शुरू करते हैं। A is mother of B, ठीक है, क्या कहा क्वेश्चन में, A is mother of B, A mother है, मदर है तो सर्कल में आ जाएगी। किसकी मदर है, बी की मदर है, तो बी नीचे आ जाएगा। ए बी की मां है, ठीक है, ए बी की माता है, ये रहा। अब पढ़ो सेकंड लाइन को, C is the son of A, C A का पुत्र है, सी ए का पुत्र है, ये ए इसका पुत्र बनाना है कोई, और वो कौन है, सी है, बना दो, इससे नीचे बनेगा, इससे नीचे बनेगा, और पुत्र है तो स्क्वायर में बनेगा। ये लो, ये बना दिया। अब अगली लाइन पे बैठो, D is brother of E, D E का भाई है, डी ई का भाई है, ना तो यहां पे डी है ना ही ई है, इसको अलग से बना देते हैं, डी ई का भाई है, ये लो, वो देखो बना दिया, डी ई का भाई है। अब एक लास्ट बची, E is daughter of B, E B की पुत्री है, ये जो ई है ये पुत्री है, किसकी पुत्री है, आप कहोगे जी बी की पुत्री है, ये लो।
किसकी पुत्री है? बी की पुत्री है। अब स्टेटमेंट खत्म हो गई, ये दो डायग्राम बन गए। अब इन दो डायग्राम को आपको जोड़ देना है। जोड़ने के लिए मेरे पास कॉमन है बी, बस कुछ नहीं करना, इसको उठा के ऐसे के ऐसे यहां पे रख देना है। बी के नीचे ई है सर्कल में, ई के साइड में डी है स्क्वायर में। ये लो, ये दोनों के दोनों क्या हो गए? कनेक्ट हो गए। अब कनेक्ट होने के बाद क्वेश्चन में मुझसे क्या पूछा है? ए रिलेटेड टू डी पूछा है। ए का डी से क्या रिश्ता है, इन दोनों का रिश्ता पूछा है। बता दो अब क्या रिश्ता है। देखो डी और ई की, ये देखो तीसरी पीढ़ी है। कौन सी पीढ़ी है? तीसरी, यानी कि तीसरे नंबर पे आ रही है ऊपर बड़ी में। और जो तीसरे नंबर पे जो पीढ़ी होती है वो कौन सी होती है? ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर की पीढ़ी होती है। ठीक है, maternal grandfather, paternal grandfather, maternal grandmother और पैटर्नल ग्रैंडमदर। ठीक है, ये पीढ़ी होती है। अब आपसे पूछा है ए रिलेटेड टू डी का, ए रिलेटेड टू डी का। अब ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर वाली पीढ़ी होगी, ए के बारे में पूछा है how is A related to B D, तो ये क्या होगा? ग्रैंड मदर होगी। क्या होगी? ग्रैंड मदर होगी। अब मैं इसको पैटर्नल ग्रैंड मदर कहूं या मैटरनल ग्रैंड मदर कहूं, ये मुझे नहीं पता। क्यों नहीं पता? क्योंकि मुझे बी के बारे में नहीं पता। अब अगर बी यहां पे हो जाए सर्कल, तो ये हो गया मां की तरफ से रिश्ता, तो ये ऑटोमेटिकली मैटरनल ग्रैंड मदर हो जाएगी, यानी कि नानी हो जाएगी। अगर ये हो जाए, क्वेश्चन सोल्व करते वक्त मुझे पता चल जाए कि ये जो रिश्ता है ये पिता की तरफ से है, ये बी जो है ये पिता है, कैसे भी क्वेश्चन सॉल्व करके पता चल जाए, ये फिर बन जाएगा पैटर्नल ग्रैंड मदर। तो इस क्वेश्चन में मुझे नहीं पता ये क्या है, क्योंकि मुझे बी का जो है जेंडर के बारे में क्वेश्चन में कोई हिंट नहीं मिला। तो इसका जो आंसर है वो ग्रैंड मदर आ गया। तो हिंदी में भी आपको ऐसे लिखा मिलेगा, एक ही ऑप्शन में नाना या दादी लिखा मिलेगा। ठीक है, अगर ये चीज़ आपको क्लियर हुई हो तो आज की इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं। अगर किसी को फिर भी कोई डाउट हो तो रिवाइंड करके दोबारा से इस वीडियो को देखें, और फिर भी कोई डाउट हो तो हमें लिख दीजिए। आज के लिए बाय, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Thank you.